इंदौर के महू में कोविड उन्नीस महामारी के वैक्सीनेशन केंद्रों को पुनः प्रारंभ किए जाने को लेकर धन्वंतरी ड्राइविंग वैक्सीनेशन सेंटर पर अपनी तीन सूत्री मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। प्रदेश कांग्रेस सचिव पुनीत शर्मा ने बताया कि अंबेडकर नगर महू के नागरिक अपनी सुविधानुसार वैक्सीनेशन सेंटर तक जा सकें। साथ ही शर्मा द्वारा सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा गया कि महू में वैक्सीनेशन के दोनों डोज लगाने में सरकार पूरी तरह असफल है। महू में सैकड़ों नागरिकों को अभी तक कोविड उन्नीस का पहला डोज भी नहीं लगा है।
डॉक्टर अंबेडकर नगर महू, बाबा साहब की जन्मभूमि, वहाँ के नागरिकों के साथ भेदभाव कर रही है मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार। बड़े बड़े होर्डिंग लगा दिए, प्रचार फुल है, वैक्सीनेशन गुल है। वैक्सीन कहाँ है? हमारी मांग ये है कि जल्द से जल्द तमाम सारे सेंटर महू के चालू होने चाहिए वैक्सीनेशन के, और संजीवनी जो हमारे मऊ के नागरिकों को मिलनी चाहिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के टीके की, वो लगनी चाहिए। आज मऊ जो है वो बाबा साहब की जन्मभूमि होने के बाद वंचित रह जाए वैक्सीन से।
इंदौर के महू से KKD न्यूज संवाददाता संजय वर्मा की रिपोर्ट। विधायक राणा ने भावसार समाज की धर्मशाला निर्माण का किया भूमि पूजन, पूर्व में की थी दस लाख रुपए देने की घोषणा। हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश आगर मालवा जिले के सुसनेर तहसील की, जहां पर सुसनेर नगर के स्थानीय वार्ड क्रमांक तीन इतवारिया बाजार स्थित श्री चतुर्भुजनाथ भावसार समाज मंदिर की धर्मशाला निर्माण कार्य का गुरुवार को दोपहर क्षेत्रीय विधायक राणा विक्रम सिंह ने गेती चलाकर भूमि पूजन किया। आपको बता दें कि पूर्व में विधायक राणा के द्वारा भावसार समाज की धर्मशाला निर्माण के लिए दस लाख रुपए की राशि की घोषणा की गई थी। मध्य प्रदेश के आगर मालवा से KKD न्यूज संवाददाता गिरिराज बंजारिया की रिपोर्ट। बिहार के वजीरगंज प्रखंड के पुनावा में गुरुवार को Eicher tractor showroom, Jayambe tractor, Sanjay automobile, Piaggio Apple and service का उद्घाटन पीएनबी एडू के शाखा प्रबंधक कृष्ण कुमार ने फीता काटकर किया। शोरूम के प्रोपराइटर संजय कुमार माथुरी उर्फ मुन्ना ने बताया कि अब वजीरगंज के किसानों को ट्रैक्टर और पियाजियो पिकअप वाहन के लिए गया जाने की जरूरत नहीं है, सभी प्रकार की सुविधाएं यहां उपलब्ध कराई जाएंगी। वहीं इस मौके पर पीएनबी एडू शाखा के अधिकारी अंकिता कुमारी सहित विजय कुमार माथुरी, रवि कुमार, अभय कुमार वर्मा सहित कई अन्य लोग मौजूद रहे।
शोरूम पियाजियो शोरूम का उद्घाटन मैं आपे पियाजियो का किया हूँ और आयसर शोरूम पहले से मेरा ट्रैक्टर का किसान को सुविधा के लिए मैं ट्रैक्टर भी जय अम्बे ट्रैक्टर से बेच रहा हूँ।
बिहार के गया से KKD NEWS संवाददाता दीपक कुमार की रिपोर्ट। सुल्तानपुर में आज समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान दो सपा नेता आपस में ही भिड़ गए। हाल ये रहा कि पूर्व सांसद ने अपने गुर्गों के साथ मिलकर लोहिया वाहिनी के राष्ट्रीय सचिव को खुलेआम पीट डाला। इस मारपीट के पीछे इसौली विधानसभा के दोनों लोगों द्वारा टिकट मांगना बताया जा रहा है। फिलहाल पीड़ित सपा नेता पूर्व सांसद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की बात कर रहे हैं।
कि मेराज भाई धरना है, आप बल्दीराय चले जाइएगा। तो मैंने कहा कि वहाँ विधायक जी रहेंगे अबरार साहब, इसलिए मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, वहाँ कोई बवाल हो सकता है मेरे जाने से, मैं सुल्तानपुर आऊँगा। उसी में मैं सुल्तानपुर आया था और पार्टी कार्यालय गया, मैं ज्ञापन पे मैंने सिग्नेचर किया। उसके बाद सब लोगों के साथ मैं आगे आगे आ रहा था। पंचमुखी हनुमानगढ़ी के पास जब मैं पहुंचा तो ताहिर आए पीछे से, धक्का देते हुए उन्होंने मुझे गाली दिया।
जो हमारे पूर्व संसद हैं ताहिर साहब और मेराज साहब, दो लोगों में छोटी सी बातों लेकर कुछ कहा सुनी हुई है। ये आपसी पार्टी का आपसी मामला है।
सुल्तानपुर से KKD NEWS संवाददाता आशुतोष श्रीवास्तव की रिपोर्ट। मध्य प्रदेश के सोहना में केंद्र और प्रदेश की भाजपा सरकार हर मोर्चे पर विफल है, जिसने देश को कंगाली की राह पर खड़ा कर दिया है। सरकार की नीतियां जनहित के खिलाफ हैं, जिनसे व्यापारी, किसान, कर्मचारी, मजदूर, उद्योगपति सभी दुखी और परेशान हैं। ये बात प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व राज्यसभा सांसद कुमारी शैलजा ने कस्बे में पार्टी द्वारा आयोजित हस्ताक्षर अभियान के दौरान कही। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार की जनहित विरोधी नीतियों के चलते देश में महंगाई चरम पर है, लोगों को खाने के लाले पड़े हैं, जिनको अपने परिवार के भरण पोषण की चिंता सता रही है, लेकिन सरकार गूंगी और बहरी हो चुकी है, जिसने आज तक भी महंगाई को काबू किए जाने के लिए कोई भी ठोस नीति नहीं बनाई, जिसके लिए कांग्रेस पार्टी वर्तमान केंद्र और प्रदेश भाजपा सरकार की नीतियों के विरोध में हस्ताक्षर अभियान चलाकर लोगों को जागरूक कर रही है।
से माननीय मुख्यमंत्री जी से हरियाणा की जनता सवाल पूछती है कि आप बताइए कि असली आंकड़े क्या हैं।
के भाव वापिस लो, वापिस लो, वापिस लो। बढ़े हुए गैस के भाव वापिस लो।
सोहना से KKD NEWS संवाददाता अशोक गर्ग की रिपोर्ट। बहराइच में समाजवादी पार्टी द्वारा एक दिवसीय विरोध प्रदर्शन को लेकर प्रशासन कड़ा रुख अपनाते नजर आई, जहां विरोध प्रदर्शन से पहले ही समाजवादी पार्टी की जिला पंचायत अध्यक्ष प्रत्याशी और प्रत्याशी पति को नजरबंद कर दिया गया। वहीं सपा नेता अब्दुल मन्नान समेत कई नेताओं के घरों में नजरबंद किए जाने से सपा कार्यकर्ताओं में भारी आक्रोश देखने को मिला। वहीं आपको बता दें, शहर के विभिन्न स्थानों और कलेक्ट्रेट में भी भारी फोर्स लगाई गई।
सपा प्रमुख माननीय अखिलेश यादव जी के निर्देश पर आज पूरे प्रदेश में महंगाई, भ्रष्टाचार, अत्याचार, अपराध, पुलिस जुर्म, महिलाओं पे जुर्म, इन सब तमाम मांगों को लेकर के और अभी हाल में जो पंचायत के चुनाव हुए हैं, इन चुनाव में जिस तरीके से सरकारी मशीनरी और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने दुरभिसंधि प्रशासन के साथ मिलकर के करके जोर जबरदस्ती और गुंडागर्दी से ब्लॉक प्रमुख और जिला पंचायत अध्यक्षों का चुनाव जीता है। समाजवादी पार्टी के लोगों पर मुकदमा लिखे गए हैं, उनका उत्पीड़न किया गया है, पर्चा तक नहीं दाखिल किया गया, दाखिल करने दिया गया। यहां तक कि लखीमपुर खीरी में एक महिला को जो पर्चा दाखिल करने जा रही थी पसगवां ब्लॉक में, उसको नंगा तक सरेआम कर दिया गया। इन्हीं सब बातों को लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के निर्देश पर हम लोगों ने आज प्रदर्शन करके ज्ञापन दिया है, धरना दिया है और मांग किया है कि सरकार को बर्खास्त किया जाए, जनविरोधी सरकार है।
बहराइच से K K D news bureau Ajmal Shah की रिपोर्ट।